कोई टकर नहीं है 90% 99% BJP और राव इंदर जीत ही जीतेंगे और डंके की चोट से जीतेंगे देखिए जी राजबबड सहाब का यहां पर ग्राउंड लेवल पर कोई क्नेक्ट नहीं है जिसे कहा दो पेराशूट केंडिडेट लाउंच कर दिया है खाना पूर्ती होला काम है मैं मोदी का भूटा ने क्या किया लोकरी जजर रोस्टक में अर्श पूरा साहर फुकवा दिया हम उस देंगे कांग्रेश को कभी नहीं जुगा में चुनावी माहॉल क्या है मेरे को तो बीजिप के अगेंस्टी लग रहा है 50-50 है मुकाबला आप भी कम नहीं है कांग्रेश कार्टे की टक्कर है राजबाब पर बंबाई बाइज आम कि जाना है करने कदे कदा बच्छे लाज जाना काम करो शीना करो मोदी जिन्दा बात ऐसा क्यों कि भाजपा है मोदी जीने देश की लिए अच्छा काम कि है हमारा तो बीजेपी का यह जी बीजेपी में किसको इंदर्जीत को वोट दे रहे हो या भाजपा के काम को दे ना उरे तो देरा से इंदर्जीत को ही अगर लोग समझदार होंगे तो अपने लोकल इसूस को ही पहले सब्सक्राब में आएगा सब्सक्राइब को कोई खबर नहीं है वह अपने मस्त है कि मोदी मैजी के वोट मिलेगा उन्हें मांगने की जरुवत नहीं है चाहे विकास करो यह ना करो 2019 में हमारे जो कैंडिडेट से उन में थोड़ी हम्बलनेस थी वो इतना तक समझते थे कि वोट तो मांगना चाहिए कम से कम जो कि हम बड़े बच्पन से देखते आ रहे हैं मतलब जब हम वोटर्स भी नहीं थे तब भी हम यह देखते आ रहे हैं कि वोटिंग जो है वो एक बार तो आता है कोई मांगने के लिए बट यहां पे तो एरोगेंस इतना भर चुका है कि वोट मांगने के लिए कोई नहीं नमस्कार, एंजेपी हरियाना की टीम आज मौझूद है गुडगाउं लोग सबाशेत्र के मिलेनियम शहर गुडगाउं में फिलाल हम सेक्टर 27 में मौझूद है, यहां पे सेक्टर 27 और आसपास की कलोनियों के प्रमुख लोग है, इनसे जानते हैं कि गुडगाउं में चु बाजबबर को टिकेट दी गई है और इसी मैदान में जजपा ने उतारा है धाउल फाजिल पुरिया को तो फिलाल लोगों से जानते हैं कि इस बार लोग सभाद चुनाव में गुडगाओं क्या बोल रहा है यहां की जनता क्या बोल रही है सबसे पहले आप से शुरुआत कर रहे हो या राव इंदर जीत को देखिये जी इसमें सारे ही एंगल होते हैं काम भी और फिर संगठन भी और चहरा भी जो इस टाइम मैदान में है तो सबसे प्रबल दावेदार तो बीजेपे काई कैंडिडेट है काम तो नो डाउट हुए हैं दस सालों में जो अगाजपा कि किन कामों को उपलब दिया मांद रहे हो कि उधर वोट जा रहे हैं एक तो देश में सेंस ओफ सेक्यूरिटी आ गई है जो पहले आतंकवादी हमले छोटे मोटे हो जाया करते थे दिल्ली तक भी होने लग गए थे सरोजनीनगर वोगेरा में तो वो एक आम आदमी कि यह वारदात होई नहीं है इसाल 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 रहता है यह अभी ना देखो अब पहले हो सकता है मैंने भी कभी जमाने में पाउगरेस को बोड़ दिया हो लेकिन अब पब्लिक सब समझ चुकी है पब्लिक को पता लग चुका है इसलिए आप कहीं भी जाओगे आपको बी बीजेपी से ऐसा लगता है कि हमारा देश चुरक चीत है हम सो कि इसके टाइम में ने कॉंगरेस की टाइम पे दिखो सब करते रहे लेकिन ठीक से अब पुबलिक समझ गई है पहले हम भी नहीं समझ देते लेकिन अब पबलिक को सब पता लग चुका है बते हैं मेरा नाम जरेंदर शिंग राना है आपको क्या लगता है महल तो 200 परसेंट बीजेपी के लिए है पब्लिक बीजेपी को वोट स्पोर्ट और चाती है ऐसी वज़ा क्या रही कि बीजेपी की तरफ पूरा महल आपको लग रहा है दूसरी किसी पार्टी की तरफ लिए जो जिस पार्टी ने काम किया है, जिस पार्टी ने कुछ करके दिखाया है, दरहातल पे मजबूती आई है, पुब्लिक में श्कुर्टी बनी है, और जिस तरह से एक सब लोग जानते हैं, बोलते हैं कि मोदी है तो मुम्किन है, ये विश्वास बना है कि मोदी है तो मुम्क एक सवाल मेरा आप सबसे हैं कॉंग्रेस ने कैप्टन अजे जिंग यादव को टिकेट ना देकर राजबबबर को दिया है उससे कुछ बदला हुआ है जो भी जाब देखिए जी राजबबबर सहाब का यहां पर ग्राउंड लेवल पर कोई क्रेक्ट नहीं है रणसाब और एक जिसे कहा है पराशूट केंडिडेट लॉंच कर दिया है खाना पूर्ती होला काम है कि वही चलो कोई नहीं मिल रहा है तो राजबबर सहाब को इन्वाल्व कर दिया जाए जो की बिचारे मुझे लगता है नहीं जिनको पूरी हमारी लोक सभा के गाउं का भी नाम कि बात करते हैं 2014 की बात करते हैं अब 2014 कुछ बदलाओ बदलाओ सच तो नहीं है इंटर नेशनल लेवल पर जरूग डेवलमेंट है लेकिन प्रो बीजेपी सब कुछ चल रहा है प्रो मोधी चल रहा है मैं तो कहूंगा मोधी मैजिक ही इसको समझा जाएगा और इन कर दिया जाता है कोई अपना फन उठा नहीं सकता तो पिरो वह बीजेपी इसब कुछ महल है जोरी भागवान सिंग आप बताये क्या महल तो यहां यहां बीजेपी का तो नहीं है वह था भी नहीं क्यों यहां के कैप्टन आज़े या डादो को टिकट देती नहीं तो काट कि काटे की टखकर हो ती विये राज बदबर लिया जिया इसको यहां लोग कम जानते readности और चीजिए गल्ट असर जाएगा और बाकी तो एक अपिविटी फिफटी है मुकाबला भी कम नहीं है काटे के के है यह कहरे है ने ऐसा नहीं है एक राव साथ पर इस पर इंदर जीद पर कोई लांचन नहीं है किसी किसम का इसलिए लोग इसको स्पोर्ट करते हैं इसको वोट देते हैं तो भाजपा को नहीं यहां पर लोग राव इंदर जीद को वोट देंगे राव इंदर जीद को वोट अधिन्दर जीत का है सारा, रामपुरा हुष्य कमान होती है, पूरा राव साब को वोट देते हैं यह लोग, जाए वो कांग्रेस में जाओ, जाओ, बीजेपी में जाओ, कोई पार्टी में जाओ, मौदी फैक्ट कोई नहीं है यहाँ. तो भाजपा के, दस साल में काम से खुश नहीं है? नहीं, काम से कोई खुश में नहीं. काम क्या कीया MRT कोई किया नहीं यह भाजपा अदा मुद्धा, वो तेरा मिने बैटे रही शाथ साधसौगा, साथसौ शाभबगा थी, फिर यह पहलब वाननों का था, वर उनका इसे ही तो यह तो ने किसानों की है ने पहलवाणों की है, कीसी की नहीं है यह तो पार्टी है मेरे नविर्द हम सरेंदर सुर्पिकारावि है हरी का महल है और उसका का रड़कॉन होई है यहां पर आप लोग टकर किसमें देखते हैं किन पार्टियों में टकर देखते हैं कोई टकर नहीं है 90 परशंट 99 परशंट बीजेईपी और राविंदर जीत ही जीतेंगे और डंके की चोट से जीतेंगे बहाजपा रास्ट्रिय ब्यद्व पर केंद रीत है बëlजपा का चुनावी का कंग्रेस का से लोकनली मुद्ड़ पर केंद रिडिट कर रहे हैं हमें तो कोई ऐसा लोकल मुद्दा कॉंग्रेस ने नहीं उठाया जिससे हमें पता चले कि भई क्या कंडिडेट ही नहीं मिल रहे हैं वराज बपर को बिचारे को पता नहीं कहां से पकड़ के लिए आई वो मजबूरी में आ गए वो उनके साथी हैं लेकन कोई उनको कंडिड पक्रते हैं कि लिए हम तो यहां की बात करते हैं घृजपा के जो कंडिडेट रहूल फाजिल पुरिया कि लगता है उनका उस हसर पड़ेगा देखो जी वो लोकल आदमी है यहां के फाजिलपूर गाउं से हैं वो बाकी जजपा का यहां बेस तो कोई है नहीं लेकिन जो ऐसा आपने बताया कैंडिडेट रहूल फाजिलपूरिया है तो वो अपने प्रयास जारी रखेंगे अपने लोकल होने का उन्हें फाइदा मिले यहां का थोड़ा और काफी दिनों से अच्छा काम कर रहा है इसलिए इसका बढ़िया और यहां का लोकल है आप बताएगे क्या चुनावी महूल चल रहे हैं देखिए चुनावी महूल अगर 2014-19 की बात कर रहे हैं तो अब इस बार अलग है 2014 तो बदलाव चाहती थी जनता तो बदलाव के लिए आशा में आये थे कि ब्रस्टाचार विकास सबका साथ और 2019 में फिर अलग हो गया कुछ देश बावना वगरे अब उसके बाद से महूल पूरा चेंज हो गया तो कॉंग्रेस की तरफ लोग ज़्यादा मूव होंगे तो आज हम मोजूद हैं भी अपने केंडिडेट उताग दिया देखो चुनाओ के पहलू से में बात देखूं तो मुझे लगता है कि चुनाओ में वो गर्मी नहीं है इतनी सरगर्मी से चुनाओ परचार या कहीं कुछ ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है बाकि अभी सभी पार्टियों ने अपने केंडिडेट उतारे हैं तो देखते हैं आने वाड़े समय में चुनाओ परचार जोर पकड़ेगा और शायद और ज्यादा चुनाओ का माहूल और गरम होगा तो कुछ माहूल तो बन गया होगा पता चल रहा होगा कि किस पार्टी की तरफ रुजहान जादा है नहीं ऐसा गरम के मुद्ध हैं नगर निद्यम के मुद्ध्ध हैं जो ये समस्याएं है लोगों की इससे मौजूदा सरकार है उसके उपर कुछ असर पढ़ेगा पढ़ना तो चाहिए अगर सरकार लोगों के परति समवेदन सील है तो अवश्य पढ़ना चाहिए क्योंकि सरकार जनता के लिए है और जब जनता को मूल भुत्स विदाई नहीं मिलेगी आए दिन पाने की समश्या रहती है आए द जादा अब गंदगी से अटी पड़ी है पहले शायद कभी नहीं रही आईडी सीटी के ही अन्य लोग है इनसे बात करते हैं सबसे पहले नाम बताईए चैताली मंदोत्रा चैताली जी आप बताईए क्या चुनावी माहोल है गुडगाओं में माहोल तो ये है कि हर कोई सुबे शाम कूड़ा जल रहा है क्या बताए हम मतलब आपको मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कहां से शुरू करूं और कहां पे खतम करूं रोड्स दर आर नो रोड्स यू टॉक अबट इलेक्रिसिटी इट्स इन वेरी वेरी साड स्टेट बहुत बुरी हालत म है और अगर आप सीवर की बात करें या डीसिल्टिंग वेगारा की बात करें तो हर कहीं पे जल भराव हो जाएगा थोड़ी से थोड़ी बारिश में भी आप देखेंगे कि हर कहीं पे जल में 2019 और 2024 क्या बदलाव है 2019 में हमारे जो कैंडिडेट से थोड़ी हम्बलनेस थी वो इतना तक समझते थे कि वोट तो मांगना चाहिए कम से कम जो कि हम बड़े बचपन से देखते आ रहे हैं मतलब जब हम वोटर्स भी नहीं थे तब भी हम यह देखते आ रहे हैं कि voting जो है वो एक बार तो आता है कोई मांगने के लिए बट यहाँ पे तो arrogance इतना भर चुका है कि vote मांगने के लिए कोई नहीं आ रहा है मेरा नाम डॉक्टर ईशा है आप बताईए कि इस बार चुनावी मुद्दे क्या है अगर लोगों से पूछते हैं आम जंदा से पूछते हैं मेरा तो मानना है कि जो मारे local issues हैं वो ही हम जो general public के लिए वो ही चुनावी issues है और लोग कहते हैं जी nation first ये तो Modi के नाम पे vote दिये जाएंगे पर भी मैं तो कहते हूँ कि अगर भी nation तो तब है हमसे ही तो है अगर हमारे local issues हमारी small level पे problems ही solve नी होड़ी तो नेशन क्या आगे बढ़ेगा Modi magic अब काम निकलागा मेरे साब से तो करना चाहिए नहीं कर रहा है कि नहीं मैं नहीं कह सकती पर नहीं करना चाहिए अगर लोग समझदार होंगे तो अपने local issues को ही पहले उठाएंगे Modi तो बाद में आएगा मेरा नाम केशव आप बताएए क्या माहूल है चुनावगा चुनावगा महाल है कि महाल किया मैं देखता हूँ सरकार को तो कोई ख़बर नहीं है पब्ली की वोग अपने मस्त है उनसे कोई मतलब नहीं है Gustav कोई का विकास हो या नाहो कोड़ा उठे ना उठे कोई मतलब नहीं है कोई मतलब नहीं है के बताएज में कम फब्लिक का द्यान देना चाहिए 2014 में भाजपा जह एकावग तोननों में क्या अंतर रहा कि अब 2024 में ये बदलाव चाह रही है जन्ता पहले तो इनको अपने वोट की चिंता पड़र होता था लेकि रभी इनको भी डर नहीं है इन्हें कोई मतलब भी पॉब्लिक से नाम बताईए मैं पानी निगुपता गुडगाओं में चुनावी माहौल क्या है गुडगाओं का चुनावी माहौल इस समय मेरे को तो बीजीपी के अगेंस्ट ही लग रहा है जनरली जब मैं देखता हूं कि किसी से बात करता हूं क्योंकि जनाव आप कहीं भी जाकर देख लिजा कूडा किसी भी में रोड पर चले जा पूडा है किसी भी it पे चले जा वहां पर हॉकष बेठे वुए पेबमेंट है नहीं चलाने को रहर रास्ते नहीं है WOW किसी भी कल्णी के अंदर चले जा और रोड डूटीवी है Rebecca Heald आपको मिलेंगी नहीं उहा जो रिक्वार्मेंट है, जो यहां के रेजिदेंट्स के लिए, वो भी पूरा नीगर पारी है, हमारी स्टेट गॉर्मेंट, तो हम और किसी के क्या कहें। नमस्कार, NJP Haryana के टीम आज पहुची है गुडगाउं लोकसभाशेत्र के पटोदी विधान सभा के गाउं हाली आकी में अंकल जी सबसे पहले अपना नाम बताईए है, शीरी राम, शीरी राम गाउम आपका, हाली आकी, तो माहूल किसका गाउं में आम तोर पर बात होती ह होगी? माहूल तो बीजी पिगाई चल रहा है, राव इंदरजीत को, मोधी को बोट दे रहे हो या इंदरजीत को, सब आज है, जो इंदरजीत को जाएग, वो भी मोधी को जाएग, और मोधी को जाएग, निच्च मोधी को निच्च, मोधी को निच्च, इंदरजीत को आपका नाम रोबिन सिंग अच्छा मोधी को बोट देगे जिन्दाबाद एसा क्यों कि भाजपा है कॉंग्रेस नहीं है मोधी जी ने देश के लिए अच्छा काम किया है बहुत बढ़िया काम किया है कोई ऐसा बुरा काम नहीं किया जो जो पबलिक नाराज हो या पबलिक को नुक्षान हो उसने देश को उपर ले जाने के लिए काम किया और अमोधी के साथ है जिन्दाबाद है अगर दो हजार उन्निस के चुनाओ की बात करें और अब दो हजार चौबिस के हैं माहौल में कुछ बदलाव है? कोई मोदी मैं जी कभी बी चल रहे हैं आप बताये आपके गाउं में क्या चुनार मावाण जी कोई एक तो इसा होगा ना कि आज आए इंदर जी शाब आए तो कुछ विचार लोगों का देखो कैसा हुतता है फिर भी अगर किसी एक का परड़ा देखा जाए जाए अब इसे कोई परड़ा गढ़े तो चुनाव बास ले नाब ही जाए परकास गाउं नूरगण तो आप बताओ गाउं में किसका माहोल है अमारे तो बीजेपी का याजी बीजेपी में किसको इंदरजीत को वोट दे रह अनतरहें, आपकी बार कम बोट है, इंदरजीत का, क्यूं, वजय भी खोगी कोई, इब तो भूचाने चिक दावता थिकोने, वोट मंगने एक दिने, आवज बता दी बूरें, इंदर भाजपा को बोट, बोट दोनवा की है, मारे बराबरी टक्करे उरते, काटे की टक्करे क एक तक रहे होगे तेक बाताना नाम बताओ नाम से पिद्धित की है मारी या जाता है इंदर जीत को क्यों मारा इलाकम यही है और कोई है ना कि तक कर गाजी में आपके बार कॉंग्रेस ने राज बबबर को दिए टिकेट लाज बैस सदेए राज भबर बंबर बैढ़ जिया तो गाउं में पर्मानेंटी ऐसा है कि भाजपा एक तरफा ही रहता है एक तरफा किते नाई सी हम आपनी बताऊं संदोप दैंडिराम गाउं चिलर की आप बताओ किसका माहों है मैं मोदी का इंदर जीत का मत सम्झो मोदी के क्यों हुगदा ने क्या किया नोकरी जजरर रोजचक में अर्श पूरा शायर फुकवा दिया हम उस देंगे कांग्रेस कभी नी दूंगा मैं